एक आदमी ने एक बहुती खुपसुरत लड़की से शादी की, शादी के बाद दोनों की जिन्दगी बहुत प्यार से गुजर रही थी, वो उसे बहुत चाता था और उसकी खुपसुरती की हमेशा तारिप किया करता था, लेकिन कुछ महिने बाद लड़की चर्मरोक से ग्र सुरत हो गई तो उसका पती उससे नपरत करने लगेगा और उसकी नपरत बरदाश नहीं कर पाएगी, इस बीच एक दिन पती को किसी काम से शहर से बहार जाना पड़ा, काम खतम कर जब ओ घर वापस लोट रहा था उसका एक्सिडेंट हो गया, एक्सिडेंट में उसने उनों आखेगा खो दी, लेकिन इसके बावजिवत भी उन दोनों की जिन्दगे सामन्य तरके से आगे बढ़ती रही, समय गुजरता रहा और अपने चर्मरों के कारन लड़की ने अपनी खुपसुरती पूरी तरह गावा दी, वो बत सुरत हो गई, लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए इसका उनके खुशहल योहाईत जीवन पर कोई प्रवा नहीं पड़ा, वो उसे उसी तरह प्यार करता रहा, एक दिन उस लड़की की मौत हो गई, पती अब अकेला हो गया था, वो बहुत दुखी था, वो उस शहर को जाना चाहता था, उसने अधिम संसकार की सारी क्रियाविदी पुर्ण की और शोड़कर जाने लगा, तभी एक आदमी ने पिछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा, अब तुम बिना सहारे अकेले कैसे चल पाओगे, इतने साल तो तुम्हारी पतनी तुम्हारी मदद किया करती थी, पती ने जवाब दिया, दोस्त मैं अंदा नहीं हूँ, मैं बस अंदा होने का नाटक कर रहा था, क्योंकि यदि मेरी पतनी को पता चल जाता कि मैं उसकी बदसुर्थी देख सकता हूँ, तो यह उसके रोक से ज़्यादा दर्द देता, इसलिए मैंने इतने साल अ अंदे होने का दिखावा किया, वो बहुत अच्ची पतनी थी, मैं बस उसे खूश रखना चाता था, सिख, खूश रहने के लिए हमें भी एक दुसरे की कमियोग ये प्रती आखे बंद करनी लेनी चाहिए, और उन कमियोग को नजर अंदाच कर देना चाहिए, अगर आपको मेरा हीडियो पसंद आये तो हीडियो को लाइक करे और चाइनल को सस्क्राइब करे, धन्यवाद